Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे थ्योरीज ऑफ इवोल्यूशंस के बारे में। सबसे पहले देखिए कि थ्योरीज ऑफ इवोल्यूशंस क्या होते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। जैसे कि आपको पता है इवोल्यूशंस क्या होता है, to unroll and unfold the hidden potential of organisms. कोई भी ऑर्गेनिजम्स टाइम से गुजरते हुए अपनी जो हिडन पोटेंशियल होता है उसको कैसे आगे की ओर ग्रो करते हैं। और कुछ बोलते हैं कि सिंपल ऑर्गेनिजम्स में से कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म बनने वाले प्रोसेस को हम इवोल्यूशंस कहते हैं। वो जो भी हो, इवोल्यूशंस एक टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि 10 साल 20 साल में चीज़ें चेंजेस हो जाएगा, नहीं, उसको क्या लगता है, मतलब टाइम लगता है। इसलिए हमारे जो लिमिटेड लाइफ स्पैन होता है हम तो नहीं देख सकते हैं। हमको क्या चाहिए, कोई एविडेंसेस चाहिए, हमको कोई प्रामाणिक चीज़ें चाहिए जिसमें हम बिलीव करेंगे हाँ इवोल्यूशंस हुआ है। आपकी अरिस्टोटल जो थे, आपने पढ़े होंगे father of biology Aristotle and zoology Aristotle, उनसे लेकर लिनियस तक उन्होंने सोच रहे थे कि जो स्पेसीज है जो पाए जाते हैं वो सारे स्टेबल है, उनका ये सोचना था। लेकिन पहली बार लामार्क ने थ्योरीज ऑफ इवोल्यूशंस के बारे में बताई कि there are some changes occur within the species, species के अंदर कैसे चेंजेस आ रहा है और कैसे वो आगे जनरेशंस को ट्रांसफर हो रहा है, उन्होंने ये बात बात किए थे। लामार्क के बाद आपका आए थे डार्विन। हमने आज की वीडियो के अंदर लामार्कनिज्म्स के बारे में डिटेल्स डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम डार्विन के बारे में देखेंगे। तो लामार्कनिज्म्स जो होते हैं थ्योरीज ऑफ इवोल्यूशंस दिए थे। पहले देखिए कि लामार्क की जो कंप्लीट नेम था जीन बैप्टिस्ट डी लामार्क, उन्होंने पहली बार इवोल्यूशंस की थ्योरी बताई थी कि किस तरीके से स्पेसीज के अंदर वेरिएशंस आ रहा है, चेंजेस आ रहा है जो कि अगली जनरेशन को ट्रांसफर हो रहा है, ठीक है। इसी तरीके से हमको तरह तरीके की डिफरेंट लिविंग ऑर्गेनिजम्स आपको पाया जाता है, ठीक है। तो उन्होंने उनकी जो बात थी, जो थ्योरी थी, एक बुक के अंदर पब्लिश किए थे, वो था फिलोसॉफिक zoology क्यू। 1809 में वो बुक पब्लिश हुआ था, याद रखिए। और 1809 में उनका बुक पब्लिश हुआ था, 1809 में आपकी डार्विन की जन्म हुआ था, ठीक है ना। तो उसके बाद मतलब कि लामार्कनिज्म्स की जो बात था ना, इतना साल तक तो चल रहा था। उसके बाद जब डार्विन पैदा हुआ, फिर उनको 20 साल होने के बाद, 20 साल बाद शायद के 22 ईयर के बाद उन्होंने उनकी मत डाले थे, ठीक है। तो इतना साल तक वो चल रहा था। तो ऑल वही बुक के अंदर उनके सारे जो थियोरी है रिटर्न था। आज हम डिस्कस करेंगे कि उनकी थ्योरी क्या है। लामार्क की थ्योरी को हम theory of use and disuse of organ ये मान के चलते हैं और इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर ऐसे भी जाना जाता है। सबसे पहले उनकी प्रपोजिशंस देखेंगे। उनकी पहला ये कहना था कि हर कोई लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर कुछ इंटरनल वाइटल फोर्स ऐसे होता है जो उनको मजबूर करता है कि साइज में इंक्रीज करें, ठीक है। कोई आ, मतलब कि आ, आगे की और कोई भी वेरिएशन अपने अंदर लाए, वही इंटरनल वाइटल फोर्स की वजह से होता है।
लामार्क के जितने भी कंसेप्ट था उनमें से कुछ आ, मतलब कि आ, सच भी है कुछ झूठ भी है, तो उसके बारे में भी हम डिटेल्स डिस्कस करेंगे। तो उनकी पहला पहला बात ये था कि इंटरनल वाइटल फोर्स सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर होता है, वो अपने को मजबूर करता है कि कुछ नया वेरिएशन अपने अंदर लाने के लिए। लेकिन वो ये एक्सप्लेन नहीं कर पा रही कि ये इंटरनल वाइटल फोर्स है क्या, आखिर ये है क्या, ये उसको प्रूव नहीं कर पा रही। उसके बाद बताया कि कुछ एनवायरमेंटल फैक्टर हो गया, जैसे कि फोटो पीरियड होता है। फोटो पीरियड आपको पता होगा कि कुछ प्लांट्स होते हैं जो सिर्फ समर सीजन में फ्लावरिंग करेंगे, जस्मिन प्लांट जैसे हो गया। कुछ होते हैं आपके विंटर सीजन में फ्लावरिंग करेंगे, तो फोटो पीरियड्स हो गया, लाइट, टेम्परेचर, ये सारे जो होते हैं कुछ एनवायरमेंटल फैक्टर ऐसे होते हैं जो कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर चेंजेस, बदलाव लाने के लिए मजबूर करते हैं, ठीक है। And new needs and new desired produce new structure in the organisms. तो एक ऑर्गेनिजम्स दूसरे ऑर्गेनिज्म से, जैसे आपकी एम्फीबिया हो गए, ठीक है, एम्फीबिया और रेप्टाइल्स, उसके बीच में डिफरेंसेस हैं। फिर रेप्टाइल्स बर्ड, बर्ड फिर क्या किए, वो वो तो उड़ते हैं, रेप्टाइल क्रीपिंग करते हैं, ठीक है, ह्यूमन हम लोग चलते हैं। तो वो बोल रहे हैं कि जो बदलती हुई एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग उनके अंदर नया नया नीड आता है, नया डिजायर आता है। नीड एंड डिजायर के बीच में डिफरेंस है। नीड वो होते हैं जो आपको जिंदा रहने के लिए एकदम ज़रूरी है, जैसे कि हमारे लिए फूड, स्पेस, ये जिंदा रहने के लिए ज़रूरी है। डिजायर्ड है, जैसे आपको मोबाइल फ़ोन चाहिए, मोबाइल फ़ोन नहीं होगा तो फिर भी बात चलेगा ना, तो डिज़ायर हो गया ये। जो नीड से बाद जो आपको मिल चाहिए वो होता है आपका डिज़ायर, जो जिंदा रहने के लिए चाहिए वो होता है नीड। तो स्पेसिफिकली नीड एंड डिज़ायर जो होते हैं अपने अंदर नया नया स्ट्रक्चर, जैसे कि आप बोल सकते हो कि रेप्टाइल्स थे, रेप्टाइल्स से बर्ड बन गए, तो उनको उड़ने के लिए मन किया तो वो बर्ड बन गए, समझ रहे हो ना। उन्होंने इस तरीके से बात किए थे कि new needs and new desire produces new structure in organisms, this is called doctrine, doctrines theory उसको हम बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद उनका ये कहना था कि use and disuse of organ. उनका कहना था कि जिस ऑर्गन को हम जितना ज़्यादा यूज़ करेंगे वो अच्छे से डेवलप हो जाएगा, और जिस ऑर्गन को हम यूज़ नहीं करेंगे वो ग्रेजुअली रिड्यूस होता रहेगा। उन्होंने एक ब्लैकस्मिथ को देखे, है ना, ब्लैकस्मिथ जो थे उन्होंने जो ऐसे हथौड़ी में ऐसे पिटते रहते थे, तो उनकी जो मसल्स था, हैंड मसल्स था, वो अच्छे से क्या कर रहा था, ग्रो ब्लूम अप कर रहा था, ग्रो हुआ था। तो उनकी ये कहना था कि वो उसको ज़्यादा यूज़ कर रही हैं। क्या ये चीज़ें आपको सही लग रहा है? एंड उनका ये भी कहना था, हमने आगे देखेंगे उनके जो एग्जाम्पल्स था कि केव ड्वेलर जो होते हैं, केव के अंदर जो फिशेस रहता है, वो बोल रहे थे कि उनके आंसेस्टर जो था उनके अंदर आंखों था, लेकिन केव के अंदर तो कोई लाइट नहीं है, बहुत जनरेशन टू जनरेशन उन्होंने आंखों की इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि लाइट तो नहीं है, आप आंखों आंखों में क्या दिखोगे। तो उसके बाद उनका आई जो है डिटोरिएट हो गया। तो उनकी ये कहना था वो आंखों की इस्तेमाल नहीं किए इसलिए वो आई चला गया, ठीक है। अच्छा, तो ऐसा सच होता है क्या? जैसे कि मान लीजिए हमारा जो हार्ट हो गया, हार्ट तो कंटिन्यूअसली बीट करता है, तो ये तो मतलब कि ऐसा तो होना चाहिए ना हार्ट की size generation to generation size मतलब कि कंटिन्यूअसली इंक्रीज होना चाहिए, लेकिन ऐसा तो नहीं होता है, ठीक है। तो ये था उनके use and disuse of organ की कहने के बाद। दूसरा होता है कि inheritance of acquired character. Inheritance of acquired character के कहने की ये मतलब था कि वो बोल रहे थे कि जिस कैरेक्टर को एक इंडिविजुअल इस जनरेशन में अपने टाइम पीरियड के अंदर गेन किया है, ये उनकी ऑफस्प्रिंग्स के पास चला जाएगा, यानी कि उनकी बच्चे के पास चला जाएगा, उनकी ये कहना था। उनको एग्जाम्पल को समझाने के लिए उन्होंने अच्छा सा एक एग्जाम्पल दिए थे जो था आपके लॉन्ग नेक ऑफ जिराफ। उनकी ये मानना था जो जिराफ थे पहले उनका जो नेक था वो एकदम शॉर्ट था, ठीक है, उनके जो नेक था वो एकदम शॉर्ट था, उनकी ये कहना था। फिर क्यों? क्योंकि उन्होंने ग्रासेस वगैरह कंज्यूम कर रहे थे। जब ये ग्रासेस ख़त्म हो गया, वो थोड़ा नेक एंड उनकी फोर लिम्ब उसको थोड़ा स्ट्रेच करने लगेंगे जब, ठीक है, प्लांट उसको खाने के लिए। फिर क्या हुआ, तो जब उन्होंने स्ट्रेच किया थोड़ी सी, आ, मतलब कि उनके अंदर उनकी नेक जो था थोड़ा सा स्ट्रेच हो गया। फिर वहाँ वही कैरेक्टर जो है नेक्स्ट जनरेशन को चला गया, वो भी दूसरे जनरेशन और कुछ मेहनत करने लगे, फिर और उनका जो नेक था और स्ट्रेच होता गया, ठीक है, उनकी ये कहना था। फिर फाइनली जो है आज की जो लॉन्ग नेक जिराफ आप देख रहे हो, ये मार्केट मतलब कि अभी जो अपने अवेलेबल हो रहा है लॉन्ग नेक जिराफ, उनकी ये कहना था। तो स्ट्रेच करते हुए करते हुए फूड के नीड के अकॉर्डिंग उनकी जो नेक है ये लॉन्ग हो गया। क्या उस टाइम पे सिर्फ जिराफ थे? आपकी बकरी मतलब कि गोट सीप वो नहीं थे क्या? उनको ये ज़रूरत नहीं पड़ रहा था क्या? ग्रासेस ख़त्म हुआ क्या सिर्फ जिराफ के लिए ख़त्म हुआ था, दूसरे के लिए ख़त्म नहीं हुआ था? ठीक है, एक्चुअली उसके बाद डार्विन ने कंसेप्ट बताई कि एक्चुअली क्या होता है एनवायरनमेंट, मतलब कि हमारे जो एनवायरनमेंट के अंदर लॉन्ग नेक शॉर्ट नेक सब कुछ पाए जाते हैं, थोड़े बहुत डिफरेंसेस तो सबके अंदर होता है, लेकिन एनवायरनमेंट किसको फेवर करेगा। मान लीजिए जो शॉर्ट नेक बहुत ज़्यादा थे, लॉन्ग लॉन्ग नेक एक दो थे, जब ये फूड खत्म हो गया ये लोग खाना नहीं पाएंगे, उनका डेथ हो जाएगा। जो लॉन्ग नेक थे उनके लिए खाना मिल गया तो वो जिंदा रहेंगे आगे और वही रिप्रोड्यूस करेंगे, उनका बच्चा वही बन जाएंगे। समझ रहे हो ना, ये हम डार्विनिज्म में बात करेंगे। लेकिन आपकी लामार्क बताए थे कि इस तरीके से स्ट्रेच करते हुए उनकी नेक एंड फोर लिम्ब जो है आगे बढ़ गया, ठीक है। अच्छा, तो वही लिखा है कि ancestor giraffe have a small neck and fore limb था, आगे वाला जो है लेग होता है, ग्रासेस खा रहे थे, उसके बाद स्कैरिसिटी आया यानी कि डिक्रीज हो गया वेजिटेशन, उसके बाद थोड़ा सा स्ट्रेच किया, फिर इस तरीके से होते हुए ट्रांसमिट हो गया नेक्स्ट जनरेशन को, ठीक है। जैसे use and disuse of organism, जैसे हम बात किए थे कि जो आज की जो सांप आप देख रहे हो, स्नेक देख रहे हो, वो भी लिजर्ड के एंसेस्टर है, ठीक है, लिजर्ड उनके एंसेस्टर होता है, उनमें था, लेकिन उन्होंने यूज़ नहीं किया। उनको जब झाड़ी के अंदर वो फंस रहे थे तो वो उसको तकलीफ दे रहा था, इसलिए उन्होंने यूज़ नहीं किया उनके लिम्ब को, तो इसलिए वो अभी चला गया। तो केव ड्वेलर जैसे बात किए थे, जो मछलियाँ पाए जाते हैं केव के अंदर, उनके आई साइट की बात में बात किए थे, उन्होंने यूज़ नहीं किए क्योंकि केव के अंदर अंधेरा था, तो इसलिए उनका अभी नहीं है। अब बात करेंगे क्रिटिसिज्म्स के बारे में। जो लामार्क ने जो बात बताए थे ये क्या सच है या झूठ है, कितने दूर तक एक्सेप्टेबल है या नहीं है, उसके बारे में बात करेंगे। जैसे हमने उन्होंने बात की थी कि वाइटल फोर्स, ऐसा तो, तो कोई फोर्स नहीं होता है कि बॉडी साइज को इंक्रीज कर लेगा, ठीक है। अच्छा, तो एनवायरमेंटल इफेक्ट जो होता है, एनवायरनमेंट की असर होता है, जैसे हमारे बॉडी की जो स्किन कलर है एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग चेंज होगा, ये तो सही है, लेकिन कहीं नया स्ट्रक्चर बन जाएगा क्या, ठीक है, ऐसा ये चीज़ सही नहीं है। एवरी कैरेक्टर जो होता है वो लाइफ टाइम के अंदर जो हमने एक्वायर किया है, मान लीजिए आपके पापा को स्विमिंग आता है, क्या आपको भी स्विमिंग आएगा, ऐसा कोई ज़रूरी है? हाँ होगा, जब आप खुद ही उस चीज़ों को एक्वायर करोगे। उसको देखने के लिए आ, आ, उस चीज़ों को जो एक्वायर्ड कैरेक्टर को आ, जो पास होता है उसको नॉलीफाई करने के लिए एक साइंटिस्ट थे ऑगस्ट विजमैन, उन्होंने theory of continuity of germ plasm दिए थे, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। जैसे सचिन तेंदुलकर की बेटा जे सचिन तेंदुलकर जैसे ही क्रिकेट खेलेगा ऐसा कोई गारंटी है क्या? प्रैक्टिस करने से हो सकता है, लेकिन होगा ऐसा तो कोई गारंटी नहीं है, समझ रहे हो ना। तो इसकी अगस्त विजमैन की थ्योरी के बारे में हम थोड़ा बात करेंगे, क्योंकि इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर जो है नेक्स्ट जनरेशन को ट्रांसफर हो रहा है। और उसके बाद आपकी आए थे मेंडल ने, मेंडल ने बताया कि कैसे जीन ट्रांसफर हो रहा है। ये दो साइंटिस्ट के बाद मतलब कि उनकी जो इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर की डिस्प्रूव किया गया था। तो देखिए हमने ऑगस्ट विजमैन की जर्म प्लाज्म थ्योरी देखेंगे। उन्होंने क्या किया, एक मेल रैट लिया और एक फीमेल रैट लिया, तो वो दोनों रैट की उन्होंने क्या किया, पूंछ को कट किया, कट द टेल, तो टेल किया, फिर उन उसके बाद उनको क्रॉस किया, जो भी रैट बना उनका टेल था, ये दोनों की टेल को कट किया गया था। फिर उन्होंने जितने रैट बनी, फिर उनमें उस उनकी मतलब इस तरीके से ट्वेंटी टू जनरेशन तक उन्होंने क्या किया, उन्होंने टेल को कट किया, ब्रीडिंग करने के लिए अलाउ किया, फिर टेल कट किया, ब्रीडिंग करने के लिए अलाउ किया, लेकिन उनको एक भी ऐसा रैट नहीं देखने को मिला कि जिसके अंदर टेल नहीं था। उन्होंने देखा तो हमने तो टेल कट किया, फिर क्यों, मतलब एक्वायर्ड कैरेक्टर वही है, ठीक है। कुछ साइंटिस्ट लोग ऐसे थे उनको भी उन्होंने अपोज किए। उन्होंने ये बताया कि जो अपने आप अंदर से हो रहा है वही कैरेक्टर सिर्फ नेक्स्ट जनरेशन को ट्रांसफर होगा, आप तो खुद ही जानबूझ के उनकी टेल को कट किया, वो कैसे ट्रांसफर हो जाएगा, समझ रहे हो ना। अच्छा, तो उनकी अगस्त विजमैन में बताए थे, यस आप जो बोल रहे हो थोड़ी मात्रा में वो भी सच है, यदि जो कैरेक्टर है आपकी जर्म सेल्स के अंदर चेंजेस ला रहा है then that only transport to the next generation. उनके कहने के मतलब वही है, हमारे बॉडी के अंदर एक्चुअली दो तरीके के सेल्स होता है, एक होता है सोमाटिक सेल जो कि बॉडी में पाया जाता है, और जो टेस्टिस मेल हो तो टेस्टिस एंड फीमेल हो तो ओवरी के अंदर जो सेल्स होता है उसको हम जर्म सेल्स कहते हैं। यदि कोई भी चेंजेस जर्म सेल के जीन के अंदर होता है तभी वो नेक्स्ट जनरेशन को जाएगा, लेकिन सोमैटिक सेल के अंदर जो चेंजेस होता है वही चेंजेस नेक्स्ट जनरेशन को ट्रांसफर नहीं होगा। उनके अच्छे से एग्जाम्पल देखिए, जो ईयर पियर्सिंग होता है, ईयर पियर्सिंग आपने देखे होंगे, मान लीजिए आपकी मम्मी की ईयर पियर्सिंग हो रहा होगा, मम्मी आपकी जो मम्मी की मदर है ना, जिसको हम नानी बोलते हैं, तो उनकी भी ईयर पियर्सिंग होगा। जितने जनरेशन आप देखे होंगे, मान लीजिए कोई बेटी अभी पैदा होगा तो उनका तो ईयर पियर्स होके वो तो पैदा नहीं होता है, हम उसको ईयर पियर्सिंग करना पड़ता है, समझ रहे हो ना। तो इसलिए जो ये तो कई जनरेशन से मतलब कई दिनों से चले आ रहा है ना, तो फिर भी ऐसे ऑटोमेटिक हो जाना चाहिए था, नहीं, ये सोमैटिक सेल में वो चेंजेस हमने लाया है तो इसलिए ये जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफर नहीं हो रहा है। यदि स्पर्म एंड ओवम बनाने वाले सेल यानी कि जर्म सेल्स के अंदर वही चीज़ें होगा, then that will transfer to the next generation, ठीक है। अच्छा, अब हम देखेंगे एविडेंसेस फॉर द लामार्क की फेवर में जो एविडेंसेस था। हाँ, ऑगस्ट वाइजमैन जो बात बताई वो तो सही है, उन्होंने बताया कि जर्म सेल से होने से होगा, लेकिन कुछ जो रीजनरेशन होता है, जैसे रीजनरेशन कैपेसिटी सोमैटिक सेल्स में भी होता है, ठीक है। अच्छा, सोमैटिक सेल्स जब भी जर्म सेल प्रोड्यूस करेगा, यदि वही सोमैटिक सेल्स में कोई चेंजेस आ गया तो वो नेक्स्ट जनरेशन को चला जाएगा। जैसे हाइड्रा वगैरह में क्या होता है, रीजनरेशन होता है, उनकी सोमैटिक सेल से होता है, तो उनमें से यदि कोई चेंजेस आएगा तो नेक्स्ट जनरेशन को ऑब्वियसली चला जाएगा। तो वहाँ से ऑगस्ट वाइजमैन को हम क्या बोल सकते हैं, उनकी अगेंस्ट में वो थ्योरी हो गया और लामार्कनिज्म के फेवर में वो थ्योरी आ गया। सो, और जैसे वेजिटेटिव प्रोपागेशन होता है आपके प्लांट्स के अंदर, तो सोमैटिक सेल्स में जो चेंजेस होगा that will goes to the next generation. हमेशा ये बात सही नहीं है कि जर्म सेल से होने से होगा। तो इसलिए ये सारे बात को कुल मिला के नियो लामार्कनिज्म से आया था, मतलब कि लामार्क की नया थ्योरी। उन्होंने बताया कि modification of Lamarckian concept is called neo Lamarckism. Lamarck की जो मॉडिफिकेशन हुआ था हम उसको नियो लामार्कनिज्म कहेंगे। उनकी ये कहना था कि जो environment does not influence our organism change its heredity. Environment तो ऐसा एनवायरनमेंट ऐसा कोई चेंजेस नहीं लाता है कि ऑर्गेनिजम्स के अंदर हेरिडिटी जीन के अंदर का सच कुछ चेंज हो जाए, ऐसा नहीं है। एटलीस्ट कुछ ऐसा कैरेक्टर होता है जो पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग्स के पास ट्रांसफर होता है। इंटरनल वाइटल फोर्स ऐसा कुछ नहीं है जो कि एवोल्यूशंस में कोई रोल प्ले करेगा। फिर उन्होंने बताया कि कौन सी कैरेक्टर ट्रांसफर होगा, only those variation are pass to the organism which affect the germ cell और और where somatic cell give rise to germ cell. ये कौन सी कैरेक्टर ट्रांसफर हो रहा है नेक्स्ट जनरेशन को, आइदर वो जर्म सेल में रहना चाहिए और ऐसा सोमैटिक सेल में रहना चाहिए जो भी अपने आप को फिर चेंज कर लेता है किसमें, जर्म सेल्स के दौरान। ये था आपके complete information about the Lamarckisms के बारे में। I hope आपको लामार्क की जो थ्योरी है ये समझ में आ रहा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, आपके दोस्त के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you.